हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। आज हम लोग kaumarbhritya में pranavah srotas से होने वाले विकारों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, जिसमें आता है kaas, प्रतिश्याय जो कॉमन कोल्ड है, kaas हमारा Cough है, उत्फुल्लिका जो निमोनिया है, तमक शोथ जो ब्रोंकियल अस्थमा है, कुक्कुर खास वूपिंग Cough है जो, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग kaas के बारे में देखेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> kaas Cough, kaas की nirukti है कसनात् कासा, अर्थात जो ऊर्ध्व गति की ओर जाए, मतलब जो ऊपर की ओर गमन करे, ठीक है। इसका जो श्लोक है <clears throat> ये है कसति सिरा कंठा दूर्ध्व गच्छति वायुरिति कासा, मतलब वायु कंठ से ऊपर की ओर जाती है अतः इसे kaas कहते हैं। जब वायु कंठ से होते हुए ऊपर की ओर जाती है तो उसे kaas कहते हैं। <clears throat> निदान, निदान देखिए, मुख नासिका गले में धूम्र प्रवेश, मतलब मुख और नासिका और गले में धूम्र प्रवेश, मतलब मुंह में, नाक में या गले में धूम का प्रवेश, धूल गर्द आदि का उत-, उक्त मार्ग में चले जाना या धूल गर्द आदि का उक्त मार्ग में चले जाना, आमरस का वायु द्वारा प्रेरित होकर मुख की ओर आना, व्यायाम एवं रुक्षान्न सेवन से। <clears throat> Samprapti देखते हैं। Samprapti क्या है कि प्राणवायु उदान वायु से मिलकर फटे हुए कांसे के समान शब्द को करता हुआ दोष सहित मुख से सहसा निकलता है, इसे kaas कहते हैं। मतलब प्राणवायु उदान वायु से मिल जाते हैं और इससे एक स-, <clears throat> फटे हुए कांसे के समान शब्द होता है, <clears throat> ठीक है, जो दोष सहित मुख से सहसा निकल जाता है, ठीक है, उसे kaas कहते हैं, ठीक है। और देखते हैं क्या कहा गया है कि वस्तुतः kaas एक लक्षण है, ठीक है, जो अनेक रोगों में पाया जाता है, परंतु जहाँ इसके कारण अनेक लक्षण मिलते हैं वहाँ इसे स्वतंत्र रोग भी माना जाता है। मतलब कि kaas एक सिम्टम्स के रूप में ज़्यादा देखा जाता है, बट जहाँ पे इसके द्वारा कई और सिम्टम्स मिलते हैं वहाँ इसे स्वतंत्र रोग भी मान लिया जाता है। इसके बाद देखते हैं kaas के bhed। तो जो kaas के bhed हैं वो तो पांच हैं, आचार्य चरक ने बताए हैं, वातिक, पैत्तिक, कफज, क्षतज एंड क्षयज। क्षतज और क्षयज की chikitsa जो है वो यक्ष्मा के तरह करनी चाहिए, ठीक है। kaas के विशिष्ट कारण देखते हैं, विभिन्न जीवाणुओं का संक्रमण, मतलब बैक्टीरिया और वायरस का के द्वारा जो संक्रमण, संक्रमण होता है, असहिष्णुता मतलब एलर्जी, गलशुंडी शोथ, बालशोष, कफज दुग्ध दोष, परिगर्भिक रोग, परि-, पारिगर्भिक रोग मतलब जो माता के गर्भ में <clears throat> रोग उत्पन्न हो जाता है तब, मृतिका भक्षण जन्य kaas, उल्बक रोग और बालग्रह। तो ये kaas के कुछ विशिष्ट कारण हैं, ठीक है। इसके बाद लक्षण देखते हैं। लक्षण में है कि जीवाणुजन्य रोग में ज्वर, मतलब कि जो वायरल या बैक्टीरियल कास होती है, बैक्टीरिया के द्वारा जो होती है उसमें ज्वर होता है। शुष्क शुष्क कास रात में तीव्र हो जाती है, जो सूखी खांसी होती है वो रात में तेज होती है, चार पाँच दिन तक चलती है तो उसमें श्लेष्मा भी निकलता है, मतलब जब वो चार पाँच दिन तक रहता है तो उसमें कफ भी निकलने लगता है। टेस्ट में देखेंगे, अगर टेस्ट करेंगे उसका तो रोंकाई और कोर्स क्रिपिटेशन नज़र आएगा, ठीक है। किसी भी प्रकार का कास हो उसमें ऐसा लगता है कि पूर्व रूप में ऐसा लगता है कि जैसे कि गले में कुछ भरा हुआ है, शूक भरा हुआ है, ठीक है, ऐसा प्रतीत होता है, ठीक है, इस समय इस तरह प्रतीत होता है, ठीक है। कंठ कंडू एवं भोज्य पदार्थों का गले में अवरोध, ठीक है, कंठ में कंडू होता है या भोज्य पदार्थ गले में अवरोध होता है, मतलब रुक जाते हैं खांस खांसते खांस खांसी की वजह से, ये सब लक्षण पाए जाते हैं। इसके बाद देखते हैं चिकित्सा। तो इसकी चिकित्सा, कास की चिकित्सा के बारे में देखते हैं। तो आधुनिक चिकित्सा में उचित एंटीबायोटिक, मतलब कि आधुनिक चिकित्सा में एंटीबायोटिक दी जाती है, और जो <clears throat> आयुर्वेदिक एस्पेक्ट से जो चिकित्सा है उसमें ज्वर शामक एवं निस्सारक औषधियों का प्रयोग किया जाता है, ठीक। बाल चतुर्भद्र चूर्ण को दिया जाता है, दो से आठ रत्ती मधु के साथ दिन में तीन से चार बार दिया जाता है, ठीक है। बाल चतुर्भद्र में कौन कौन सी औषधि आती हैं देख लीजिए, मुस्ता, पिपली, अतिविषा, काकड़, श्रृंगी, काकड़ा, श्रृंगी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। इसके बाद बालार्क रस भी देते हैं, जो एक एक रत्ती देते हैं दिन में तीन से चार बार, और कुमार कल्याणक रस का भी प्रयोग करते हैं। इसके बाद देखते हैं शुष्क कास, ठीक है। शुष्क कास में हम लोग अपामार्ग क्षार तालिसादी चूर्ण के योग को वासा रस के साथ देते हैं, या फिर चंदामृत महालक्ष्मी विलास रस यवक्षार को कंटकारी घृत के साथ देते हैं। आदर खास में हम लोग क्या देते हैं, आदर खास में देखिए लक्ष्मी विलास चंदामृत कफ केतु का योग का वासा रस के साथ देते हैं, या फिर विभीतावलेह या आर्द्रकावलेह या व्याघ्री हरितकी का पंचकुल दुग्ध के साथ देते हैं, ठीक है। इसके बाद देखते हैं क्या, इसका थोड़ा मॉडर्न एस्पेक्ट भी देख लेते हैं, ठीक है। जो कफ की etiology है वो क्या है देखते हैं। Infection in upper respiratory tract cause by rhinovirus, adenovirus, influenza virus. आप लोग को और भी वायरस मिल जाएंगे और बैक्टीरिया मिल जाएंगे, मतलब कि इन वायरस के कारण जो इन्फेक्शन होता है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में उस वो, ठीक। नेजोब्रोंकियल एलर्जी, जो नेजोब्रोंकियल एलर्जी और अस्थमा, ठीक है। बॉर्डेटा पर्टिस्यू पर्ट्यूसिस, बॉर्डेटा पर्ट्यूसिस, ये जो है ये वूपिंग कफ को कॉज करता है, ठीक है। Foreign body in air passage, कोई भी मतलब कि फॉरेन बॉडी जैसे धूल गर्द आदि हम लोग देखी हुए हैं वो, ठीक है। कफ की डेफिनेशन दी है छोटी सी, यहाँ पे देखते हैं।
Cough is an important defense mechanism of respiratory system and help in bring out the infected secretion from trachea and bronchi. मतलब कि जो कफ है वो इम्पोर्टेंट डिफेंस मैकेनिज्म है रेस्पिरेटरी सिस्टम का, जो क्या करता है इन्फेक्टेड सिक्रेशन को ट्रैकिया और ब्रोंकाई से बाहर निकालने का काम करता है। तो वीडियो बस इतना ही था। और गाइस अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ सपोर्ट करिए चैनल को। और अगर आप लोग को कोई क्वेरी है या फिर कोई सजेशन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में शेयर करिए हमसे। Thank you so much for.